नमस्कार अनन्तियात्र में आपका स्वागत मैं डॉक्टर विजदीचित कठिन परिस्थितियों में इंसान क्यों तूट जाता है जबकि मचलियां कभी भी परिवर्थित नहीं होती उनका सुभव परिवर्थित नहीं होता एक सत्य कहानी मचलियों और चंद्रमा के बीच कुछ ना कुछ रिलेशन है वेग्यनकों ने कई बार अध्यन किये आज भी अध्यन लगातार जारी है लेकिन हर बार जीत मचलियों की होती है मचलियों लाकों वर्सों से अंडे देते आ रहे हैं और वो अंडे उस समय देती हैं जिस समय चंद्रमा की कलाओं में परिवर्तन होता है चंदमा अपने एक किसी विसेज समय पर आता है और उसी समय मशलिया अंडे देती है अगर ऐसा नहीं होता तो मशलिया पूरी दुनिया से समाप्त हो चुकी होती है नदी, नाले, जील, समुद्र कहीं पर भी मशलिया नहीं होती है आपको बता दे कि मशलिया उस समय अंडे देती है जब समुद्र का पानी बापिस जा रहा होता है जिस समय जौर भाटा आता है वो बापिस जा रही है लहरें उस समय वो जमीनी इस्तर पर रेत में अंडे छोड़ के जाती है पंदरा दिन बाद फिर से जौर आता है चंदमा की हैसाब से फिर से समुद्र में जौर भाटा आता है और लहरें अपने साथ में उन मश्लियों को लेके चले जाती है जो अंडों से निकले हैं और ये प्रकरिया लगातार चलती है लाकों करोडों मचलिया एक साथ रेट पे आती हैं अंडे देती हैं और पंदरा दिन बाद उनके बच्चे फिर वापिस समुत्र में चले जाते हैं वो बड़ी मचलिया बनती है वो भी अंडे देती है इसके लिए कई वैग्यान को ने बहुत सारे अध्यन की उनको अंधेरे में रखा कई जगे वैग्यान को ने इसके पर शोद की लेकिन उन्होंने देखा कि इस चंदमा जब विसेस समय पर चंदमा पूर्ण होता है जिस समय समुत्र में जोर भटा आ रहा होता है ठीक उसी समय घर में एक छोटे से पॉट में जिसमें पूरा अंधेरा है मचलियों ना दिन का पता है ना रात का पता है तो भी वो उस पानी में अंडे छोड़ देती है क्योंकि उनके पास तो रेत की ववस्ता नहीं है ना इन सब के बाद भी मचलियां हारी नहीं चाहे वैग्यान को ने कितने भी कुसिस कर ली कितने भी तरह के अध्यन करे लेकिन हर बार नहीं हुए तो इनसान क्यों हार जाता है दरसल ये दिमागी फितू है हमारे दिमाग में किस तरह का केमिकल आता है हमको लगता है कि हम हार जाएं इसलिए तो किसी ने कहा है मन के जीते जीत है मन के हारे हार आप मन से जीती है आप मन में तै कर लीजिए कि आपकी जीत निस् चाहे कुछ भी हो जाए चन्दमा जब अपनी पूर्ण स्थिती में आएगा मशली को यह पता होता है कि उसको अंडे देना है यह सांकितिक भासा है या कोई न कोई भासा है या उसके दिमाग के अंदर कुछ इस तरह का फीड है कि वो अटोमेटिक अंडे दे करके आती है तो मनिश्यों को भी किसी भी कठिन से कठिन परिस्थिती में हारना नहीं है चाहे कुरोना जैसी कठिन बीमारी भी क्यों ना आ जाए तो हम सभी को दुनिया को और अपने आपको बचा के आगे ले जाना है मित्रों आज की कहानी इतनी ही मैं आपसे अग्रे करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं बूलिएगा साथ ही इस वीडियो को शेर और लाइक जरू कीजे इसके साथ ही डॉक्टर विजद इक्षित को आकिया दीजे धन्यवार